ऐसा है कि मैंने बजेट पढ़ा है और मेरी सरकार ने जो बजेट प्रस्तुत किया है आज के समय पर उत्तर प्रदेश को आगे जैने वाला बहुत बढ़िया संकल्प उसमें दिखाए देता है और मुझे विश्वास है कि सारा सदन उसका समर्थन करेगा और उसके आधार पर उत्तर प्रदेश और प्रगती के रास्ते में जाता रहेगा ऐसा है कि इसके लिए जिम्मेदार कौन है ये तो जाच पूरी होने के बाद बाहर आएगा उसके बारे में मैं कुछ कहना उचित भी नहीं है क्योंकि मुझे उसकी आपको जितनी अकबार से जानकारी है उतनी मुझे है लेकिन बड़े बड़े लोग जिस प्रकार से ऐसे आर्थिक घुटाले करते रहते हैं मुझे ऐसा लगता है कि देश के लिए बहुत बड़ी खतरनाक बात है और इसकी जितनी निंदा हो उतनी करनी चाहिए लेकिन अखिर एंक्वारी पूरी होने के बाद ही चितर सामने आएगा